हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करेंगे वीडियो को। लेकिन जो भी साथी चैनल पर नए हैं सबसे पहले वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, या पुराने व्यूअर्स हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप सभी लोगों को सारी अपडेट बिल्कुल सही तरीके से और सही समय पर मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहली जो अपडेट आई है वो free tablet yojana को लेकर के है और यहाँ पर लिखा है कि तेईस हजार सात सौ विद्यार्थियों को मिलेंगे टैबलेट और स्मार्टफोन। देखो, आपको मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि बहुत सारे छात्र होंगे वो परेशान होंगे कि मेरे डिस्ट्रिक्ट की कोई न्यूज क्यों नहीं आ रही। तो देखो, जो भी न्यूज आएगी वो डिस्ट्रिक्ट वाइज ही आएगी, क्योंकि अब सभी की न्यूज एक साथ नहीं आएगी कि पचहत्तर जिलों की न्यूज एक साथ आए, एक एक जिला करके ही आएगी। बस दिक्कतें यही है कि चुनाव की वजह से इसमें जो है देरी हुई, आचार संहिता की वजह से देरी हुई, लेकिन अब जो है हर एक डिस्ट्रिक्ट वाइज इसका वितरण जो है शुरू कर दिया गया है। कल भी जो है सोनभद्र में जो है वितरण हुआ, आज जो है यहाँ पर बाराबंकी के बारे में भी अपडेट निकल कर आई है। तो जैसे ही यहाँ पर शपथ समारोह हो जाएगा, यहाँ पर नए सरकार जैसे ही बन जाएगी, उसके तुरंत बाद ही इन प्रक्रियाओं पर तेजी होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है तेईस हजार सात सौ विद्यार्थियों को मिलेंगे टैबलेट और स्मार्टफोन। और ये बाराबंकी से न्यूज है कि जिले में उच्च शिक्षा के तेईस हजार सात सौ विद्यार्थियों को जल्द ही टैबलेट और स्मार्टफोन का लाभ मिलने जा रहा है। नोडल विभाग बनाए जा, बनाए गए जिला उद्योग केंद्र को सामग्री उपलब्ध हो गई है। टैबलेट व स्मार्टफोन संबंधित शिक्षण संस्थानों को अगले हफ्ते मिल जाएंगे। इनका वितरण वह अपने छात्र छात्राओं को कर सकेंगे। करीब अट्ठावन हजार पंजीकृत विद्यार्थियों में से अब तक केवल दो सौ को लाभ मिला है। विधानसभा चुनाव से पूर्व प्रदेश सरकार की ओर से मेधावियों को स्मार्टफोन और टैबलेट वितरण की योजना लागू की गई थी। आचार संहिता लगने के बाद इस पर ब्रेक लग गया था। बताया जाता है कि स्मार्टफोन और टैबलेट में पीएम व सीएम की फोटो लगी होने से आचार संहिता के दौरान इनका वितरण नहीं कराया गया। योजना का लाभ पाने के लिए जिले के करीब अट्ठावन हजार पात्र विद्यार्थी चयनित हुए थे। आचार संहिता लगने से पूर्व लखनऊ में एक कार्यक्रम में सीएम योगी आदित्यनाथ द्वारा जिले के दो सौ विद्यार्थियों को उसका लाभ मिल चुका है। तो आप यहाँ पर चीजें देख सकते हैं और यहाँ पर यह भी लिखा है कि इन शिक्षण संस्थाओं के बच्चों को मिलेगा लाभ। देखो, आप लोगों की डिस्ट्रिक्ट से जब कोई अपडेट आएगी तो इस चैनल के माध्यम से वो अपडेट भी बताई जाएगी और वो अपडेट आपको तभी मिलेगी जब आप सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाए रहेंगे, नहीं तो फिर वो अपडेट आएगी और हो सकता है आप तक वो नोटिफिकेशन ना पहुंचे, इसलिए सब्सक्राइब करना बहुत ज्यादा आवश्यक है। वहीं पर ये देख लीजिए, उमेश चंद्र जो कि उपा, उपायुक्त हैं जिला उद्योग केंद्र, इन्होंने बताया है कि कॉलेज स्तर से ही स्मार्टफोन और टैबलेट का वितरण किया जाएगा। अगले सप्ताह तक संबंधित शिक्षण संस्थाओं को विद्यार्थियों की संख्या के आधार पर स्मार्टफोन और टैबलेट की उपलब्धता करा दी जाएगी। तेईस हजार सात सौ स्मार्टफोन और टैबलेट प्राप्त हो चुके हैं, यहां पर बताया गया है। बस आप लोग अपने अपने डिस्ट्रिक्ट का इंतजार करिए, अपने अपने मैसेज का इंतजार करिए। ये सारी चीजें जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज और कॉलेज वाइज ही वितरण होंगे, ठीक है। चलिए वहीं पर हम बात कर लेते हैं UPPSC वाले छात्रों को लेकर के एक अपडेट है कि भर्ती परीक्षाओं में अर्हता पर नहीं होगा विवाद। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षाओं में अब अर्हता को लेकर कोई विवाद नहीं होगा। भर्ती परीक्षाओं के विज्ञापन में अब अर्हता की जगह समकक्ष लिखने से काम नहीं चलेगा। आप लोग देखते रहे होंगे कि योग्यता में आ जाता था कि बारहवीं पास या समकक्ष, तो अब समकक्ष नहीं रहेगा। जो भी परीक्षा आयोग होगा वो उस चीज को क्लियर करेगा। वहां पर लिखा भी गया है यहां पर कि आ, बल्कि आयोग अर्हता पर पूरी तरह से स्थिति स्पष्ट करेगा। आयोग ने इस पर काम शुरू कर दिया और संबंधित विभागों से आवश्यक जानकारी मांगी है। आयोग की ओर से जारी विज्ञापनों में अक्सर किसी एक अर्हता के बारे में लिखा रहता है और उसके आगे समकक्ष लिखकर छोड़ दिया जाता है। अर्हता के समकक्ष अन्य अर्हता कौन कौन सी होंगी यह स्पष्ट नहीं किया जाता है। ऐसे में अभ्यर्थी अपने अपने हिसाब से इसका आकलन कर लेते हैं और फॉर्म भर देते हैं। बाद में पता चलता है कि अभ्यर्थी ने आवेदन के लिए अर्ह ही नहीं था। ऐसे में अभ्यर्थी न्यायालय जाते हैं और भर्ती फंस जाती है। अब हाईकोर्ट के आदेश पर मुख्य सचिव ने दिशा निर्देश जारी किए हैं कि आयोग अपने विज्ञापनों में अर्हता को लेकर स्थिति को पूरी तरह से स्पष्ट करेगी। उदाहरण के तौर पर आयोग अब तक अपर निजी सचिव भर्ती के विज्ञापन में अर्हता के कॉलम में लिखता था ओ लेवल सर्टिफिकेट या समकक्ष, लेकिन अब यह लिखने से काम नहीं चलेगा। ओ लेवल सर्टिफिकेट के समकक्ष अन्य कौन कौन से प्रमाण पत्र अहम माने जाएंगे, आयोग को अपने विज्ञापन में अब इसका उल्लेख जो है करना ही होगा। ठीक है, आप लोग यहां पर देख सकते हैं। वहीं पर बात करते हैं पीसीएस मेंस को लेकर के, तो पीसीएस 2021 की मुख्य परीक्षा आज से जो है शुरू हो रही है। यहां पर देख सकते हैं जो कि 23 मार्च से 27 मार्च तक चलेगी। 678 पदों पर यह भर्ती होने वाली है और जिसके लिए मुख्य परीक्षा में 6955 अभ्यर्थी जो है यहां पर शामिल है। परीक्षा दो पालियों में होगी, साढ़े नौ से साढ़े बारह। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं। चलिए वहीं पर हम बात कर लेते हैं यूपी लेखपाल और यूपीएसआई के रिजल्ट को लेकर के। जो छात्र हैं अब वो मांग कर रहे हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो छात्र हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि भर्तियां भी कम निकलती हैं और अगर कोई भर्ती निकलती भी है तो उसका परीक्षा समय से नहीं होता है। परीक्षा अगर समय से नहीं होता है, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो उनका रिजल्ट भी समय से नहीं आता है। जैसे आप सभी लोग देख सकते हैं यूपीएसआई का रिजल्ट का इंतजार छात्र जो है महीनों से कर रहे हैं कि कब आएगा यूपीएसआई का रिजल्ट, तो अभी तक नहीं आया है। हालांकि आज एक अपडेट है, उसको हम देखेंगे भी आगे चलकर। वहीं पर यूपी Lekhpal exam date को लेकर के भी छात्र जो है ट्वीट कर रहे हैं, यूपी कांस्टेबल वैकेंसी को लेकर के छात्र ट्वीट कर रहे हैं, यूपी ट्रिपल एससी के कैलेंडर को लेकर के छात्र बात कर रहे हैं, टीचर वैकेंसी पर बात कर रहे हैं और रुके रिजल्ट जो है जारी करने की बात कर रहे हैं। वहीं पर एक छात्र और है, उसने भी लिखा है कि लेखपाल भर्ती कहाँ है। ठीक है, आप यहां पर देख सकते हैं। वहीं पर हम बात कर लेते हैं यूपीएसआई रिजल्ट को लेकर के एक अपडेट आई है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश में सब इंस्पेक्टर, प्लाटून कमांडर समेत कई पदों पर भर्ती के लिए लिखित परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। कई मीडिया रिपोर्टों में दावा किया गया है कि इसका परिणाम इस माह के अंत तक, यानी कि अगर हम इस मीडिया या इस प्रिंट मीडिया की अगर हम बात करें या इस न्यूज़पेपर की हम बात करें तो इसमें यह चीज़ जरूर लिख कर आई है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो इसी माह के अंत तक यानी मार्च के अंत तक आ जाएगा। संभावना भी है क्योंकि अब जो अधिकारी हैं वो चुनाव से अब छुट्टी भी पा चुके हैं, साथ ही साथ शपथ समारोह खत्म हो जाएगा। उसके बाद में आप सभी लोगों का अगर इस माह के अंत तक नहीं आएगा तो अप्रैल के फर्स्ट वीक तक उम्मीद है कि आप सभी लोगों का यूपीएसआई का रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा और यूपी टेट का भी रिजल्ट इसी आसपास में जो है जारी कर दिया जाएगा। इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा इस एग्जाम में शामिल होने वाले उम्मीदवारों की आंसर की पहले ही जारी कर दी गई थी। मीडिया रिपोर्ट की माने तो नौ चौंतीस पदों की भर्ती परीक्षा का परिणाम यूपी विधानसभा चुनाव के कारण रोक दिया गया था। ऐसे में नतीजे आने के बाद अनुमान लगाया जा रहा है कि अब रिजल्ट जल्दी जारी कर दिया जाएगा। हालांकि यूपी पीआरपीबी ने अभी तक कोई आधिकारिक जानकारी साझा नहीं की है, इसलिए कैंडिडेट्स को समय समय पर यूपी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की वेबसाइट पर विजिट करते रहना चाहिए। जो है यहाँ पर चीजें जो है दी गई हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर अगली अपडेट के बारे में। भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित न होने के, के लिए विरोध प्रदर्शन। जैसा कि मैंने अभी अभी जो है आपसे बताया भी था कि उत्तर प्रदेश में स्थिति बहुत ज्यादा नाजुक है, भर्ती आती नहीं, भर्ती अगर आती है तो परीक्षा नहीं समय से हो पाता है, परीक्षा हो जाती है तो रिजल्ट नहीं समय पर आ जाता है, रिजल्ट आ जाता तो समायोजन नहीं हो पाता है, जैसे कि टीजीटी छात्रों को आप देख ही रहे हैं। वैसे ही हम बात करें यहाँ पर एक और अपडेट आई है लखनऊ से कि परीक्षा होने के एक साल बाद भी परिणाम घोषित न किए जाने से नाराज परीक्षार्थियों ने मंगलवार को एनएचएम कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। एनएचएम ने community health officer, CHO, GNM, NM, counsellor और अकाउंटेंट आदि के करीब 4000 पदों के लिए बीते साल जनवरी फरवरी में भर्ती परीक्षा कराई थी। एक साल से ज्यादा समय बीतने के बावजूद अब तक परिणाम घोषित नहीं किया गया। इससे नाराज परीक्षार्थियों ने मंगलवार को हुसैनगंज स्थित एनएचएम दफ्तर के बाहर प्रदर्शन किया। परीक्षार्थियों ने जल्द से जल्द परीक्षा परिणाम घोषित करने की मांग भी की है। तो ये रही इतनी सारी अपडेट जो आज के न्यूज़पेपर में थी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को सारी अपडेट जो है बिल्कुल सही तरीके से समझ में आई होंगी, अच्छी लगी होंगी, क्योंकि जितनी भी अपडेट आती है उन सभी अपडेट का निचोड़, हालांकि आप सभी को पता है कि बहुत सारे न्यूज़पेपर होते हैं और बहुत सारे न्यूज़पेपर में बहुत सारी अपडेट होती है, सारी अपडेट नहीं लाया जा सकता और ना ही सारी अपडेट आपके काम की होती है। जो अपडेट आपके काम की होती है वो सारी की सारी अपडेट आप तक पहुंच जाती है मॉर्निंग के सेशन में। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को भी जरूर दबाना है, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।